हम खीरे को हमेशा सलाद के रूप में खाते हैं, लेकिन खीरा खाने से कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं, आज मैं आपको खीरा खाने के सारे फ़ायदे के बारे में बताऊंगा। खीरे खाने की सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें 80 प्रतिशत पानी होता है। खीरा प्यास बुझाता है और शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। खीरा खाने के बाद शरीर को पर्याप्त मात्रा में पानी मिल जाता है। यह शरीर के आंतरिक अंगों और त्वचा की गहराई से सफाई करता है, जिससे आपकी त्वचा चमकदार रहती है। इसके अलावा धूप में झुलसी हुई त्वचा को न केवल राहत देता है, बल्कि त्वचा की जलन और टैनिंग को भी कम करता है। आँखों को शीतलता प्रदान करता है। फ्रीज में रखे खीरे को काटकर आँखों पर रखने से आँखों की थकान मिटती है। इसके स्लाइस को आँखों की पलक के ऊपर रखने से आँखों को ठंडक मिलती है। खीरे खाने से लीवर की जलन कम होती है। यह शरीर के जहरीले तत्वों को बाहर निकालने में मदद करता है। इसके अलावा यह आंतों की भी बखूबी सफाई करता है। हमें प्रतिदिन कुछ विटामिन्स लेना बेहद ज़रूरी होता है। खीरा अकेला हमें प्रतिदिन कई तरह के विटामिन्स देता है। खीरे के छिलके में विटामिन सी होता है। यदि आपको साफ सुथरी और चमकदार त्वचा चाहिए तो आपको खीरे से अवश्य दोस्ती करनी चाहिए। खीरे में पोटेशियम, मैग्नीशियम और सिलिकॉन अत्यधिक मात्रा में मौजूद होता है। यह खनिज त्वचा के लिए बहुत ज़रूरी है। खीरा वज़न कम करने में भी सहायक है। जो लोग अपना वज़न घटाना चाहते हैं वे सूप और सलाद में खीरे का सेवन करें, क्योंकि खीरे में जल की मात्रा ज़्यादा होती है जबकि कैलोरी नहीं होती, इसलिए यह जल्दी पेट भर देता है। खीरे में फाइबर होता है जो खाने को पचाने में मदद करता है। आप यदि कब्ज़ से परेशान हैं तो रोज़ाना खीरा खाएं। यह कब्ज़ के लिए काफ़ी कारगर दवाई है। खीरे का अगला चमत्कारी गुण है, खीरा कैंसर से लड़ता है। खीरा खाने से कैंसर होने की संभावना कम होती है। खीरे में कुछ तत्व पाए जाते हैं जो सभी तरह के कैंसर की रोकथाम में सक्षम हैं। खीरे में मौजूद तत्व सिलिसिया बालों और नाखूनों में चमक लाता है और इन्हें मजबूत करता है। सल्फर और सिलिसिया के कारण बाल तेज़ी से बढ़ते हैं। फ्रिज में रखे खीरे को फेस पर लगाने पर काले धब्बों से भी छुटकारा मिलता है और खूबसूरती में तो चार चांद लग जाते हैं। अगर आपकी खीरे का इस्तेमाल अपने स्किन केयर रूटीन में करते हैं तो त्वचा से संबंधित सारी समस्याएं धीरे धीरे कम होंगी।
मुहांसों जैसी समस्या होना आम बात है। यदि आप भी पिंपल से परेशान हैं तो खीरा आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसके लिए आप खीरे का रस निकालें, उसमें कुछ बूंदें नींबू के रस की मिलाएँ। अब इसे अपने पूरे चेहरे पर लगाएँ, कुछ देर लगाकर छोड़ दें, फिर ठंडे पानी से चेहरा धो लें। चेहरा आपका एकदम चमकदार हो जाएगा। अगला प्रयोग है, हम जानते हैं कि धूप से त्वचा को बहुत नुकसान पहुँचता है। यदि आपके चेहरे पर टैनिंग हो गई है तो कालापन हटाने के लिए खीरे का उपयोग बेहतरीन है। बस आपको इसका इस्तेमाल नियमित करना है। टैनिंग हटाने के लिए अब आधे खीरे का रस निकाल लें, इसमें चुटकी भर हल्दी मिलाएँ, इसमें कुछ बूंदें नींबू के रस की मिलाएँ, गर्दन, चेहरे और अपने हाथों पर लगाकर 15 मिनट तक छोड़ दें, फिर साफ पानी से धो लें। यह नुस्खा भी आपको चमकदार चेहरा देगा।